जिसना से SEO में हर चीज़ के सिगनल्स हैं, Google उन सिगनल्स को पकड़ता है, जिनको हम फैक्टर्स बोलते हैं और उन फैक्टर्स के अपर Google हमारी वेबसेट रैंक करता है, यह शीज़ हमने वीडियो में भी पढ़ी थी, यह शीज़ हमने डिफरंट जो भी हमने अभी तक पढ़ी हैं सब चीज़ों में, बिंग भी यही काम करता है, लोकल SEO भी डिफरंट नहीं है, लोकल SEO में भी Google कुछ इस access signal करता है, और आफ इस पे किस लिस्टिंग को नीशा रखना है, इस तॉपिक में एससे पहले को सपे किस लिस्टिंग में क्लियर किया थ किस सह से आपने पूरी लिस्टिंग को फुली यूज़ करने हैं, इसको रोज़ान एक ठीव रखना है, ताकि Google को यह पता हो, कि आपका एक business बड़ा active business है अगर आप business fully optimize नहीं करेंगे तो Google को लगे रहा कि यह serious नहीं है इनके बाद information भी नहीं है इतनी information नहीं है कि अपने business पर डाल सकें तो सबसे पहला rule local SEO को यह है कि सबसे पहले local अपनी listing का उसको properly optimize करें properly उसको बेतर करें फिर अब यह जो location है आप अपनी website पर डालें तो आपको अपनी local listing की location अपनी website से भी link करनी होती है और link करने का एक तरीका यह है कि आप उसके embed करते हैं Google Maps के तोड़ पर अपनी website के ओपर ताकि लोग website पर जाएं तो वो click करके maps पर चले जाएं मैप से click करके website पर आजें तो यह दोनों का interlinking गोगल को यह hint देती है कि यह basically एक दुस्टे से linked है और जब आप यह करते हैं काम तो ultimately वो link करता है कि हाँ भी ठीक है यह business जो है इस location के साथ attached है और यह location जब सरच हो यह business सर्च हो तो यह location और यह website दिखा रही है तो यह एक और factor है जो Google मेर करता है local SEO में तो आपका ensure करना है कि आप इसको add करें उसके बाद जो important factor है वो यह Google यह कहता है कि अगर आप एक location में exist करते हैं तो आप उस location के बारे में content create करेंगे for example होता यह है कि हम कुछ बारे में सिर्फ एक location को cater करते हैं वो location से मराद किया है कि let's suppose एक restaurant है वो एक particular town में ही या एक particular शहर में ही अपनी services cater करता है अब कुछी दूसरे शहर से वो वहाँ खाना खाने लोग नहीं आएंगे until के वो शहर में हो और उनको खाने भूक लगी हो तो उसके आसपस वो चाह के खा लेंगे तो restaurant नॉर्मिल जब marketing की सोचते हैं तो अपने area में देखते हैं अपने town में देखते हैं या आसपस for example अपने शहर में देखते हैं तो उनको कोई घर्ज नहीं है बाहर की चीजों से तो वो क्या करते हैं कि वो local SEO पर रिलाय करते हैं कि लोकल SEO में जब कुछ सर्च करें तो हम उपर आ जाएं Google यह कहता है कि अगर आपने local SEO बहतर करनी है तो आप ensure यह करें कि आप local content भी create करें ताके Google को यह लगे कि यह लोकल बिजनस जो है यह बेड़ा बेतरीन बिजनस है यह local audience को भी help करता है तो अगर कोई mobile store की दुकान है तो अगर कोई mobile store की दुकान है तो यह लोकल स्टोर भी हूँ जहां पर लोग चलके आ सकते हैं मेरे पास मैं content किस तरह का create कर सकता हूँ कि लोकल बिजनस को टागट करें तो एक डिरेक्टरी बना सकता हूँ कि जी मेरी mobile shop है तो मैं नहीं चाहूँ को कि मैं अपने बाकी mobile shop की competitors की list बनाओ लेकिन मैं यह तो बता सकता हूँ कि भाई ठीक है यह कुछ services है अगर आपने mobile repair करना है mobile zone या दूसरे advanced telecom या जितने भी mobile company हैं जहां से आप mobile खरीदते हैं उनकी offices की मैं एक list बना लूँ कि भाई यह वो डिरेक्टरी है जहां से आप जाके अपने mobile repair करा सकते हैं यह वो phone जो हम आपको बेच रहे हैं उसकी warranty आप जहां से जाके claim कर सकते हैं तो उसकी डिरेक्टरी जब आप बना लेंगे ultimately क्या होगा कि आप लोगों को help कर रहे होंगे उस local content को generate करने में और local content generate होने क्वाइसे local audience आपके पास आएगी जिसको problem बारी है उस chair में तो Google जब local audience आएगी तो उसके signal देखेगा कि इस website पे local लोग बहुत ज़्यादा आते हैं तो इसको local जब search करें तो यह business बहुत relevant है मुझे इसको उपर rank करना है regardless कि आप content किस तरह create कर रहे हैं as long as that is relevant to your website that is relevant to your audience वो एक अच्छा content है तो आपने content अपनी audience को देखते हुए अपने business को देखते हुए create करना है और जो भी make sense करता है यानि कि whatever that makes sense for your business for your audience उसको आप ज़रूर add करें ताकि Google को इस signal मेले कि आप local business एक अच्छे local business है इसके लावा ये भी होता है कि जब आप गूगल में register करवा लेते हैं तो गूगल के लावा भी डिरेक्टरीज अवेलेब हैं आज के दोर में जहांपर आप अपनी website से हैं वो रेजिस्टर करते हैं बेजनस रेजिस्टर करते हैं आपको अगर अगर आपके घर पिच्छल का फून लगावाया तो पिच्छल की एक फून डिरेक्टरी मिलती होती थी किसी जमाने में जो कि आप online चलीगी है अब वो yellow pages के नाम से जाने जाते हैं जिसमें accurate सारे बिजनस का database होता है तो आप ये भी करेंगे कि आप अपने डेटा दुसरी डिरेक्टरी में भी जाके submit करेंगे अगर आप अपनी बिजनस कर रहे हैं तो उसका डेटा या जिस company के लिए आप services आफर कर रहे हैं जो भी आपका client है उसकी website का data या उसकी location का data आप जाके बाकी जोगापे लिस्ट करेंगे ताके Google को बाकी website से भी पता चले कि हाँ भाई सिर्फ Google Maps के ओपर यह नहीं ये येलो pages के ओपर या दूसरे जितने भी pages है जितने भी डिरेक्टरीज हैं जहां पर local database listing है वहाँ सब पे ये same business है और ये actual real business है तो Google आपको वहाँ से भी regard करेगा और आपको credibility build होगी trust build होगा और आप याद रखे हैं कि link building भी Google का एक बहुत main ranking signal है Google ये कहता है कि अगर आपकी location अची है तो लोग इसको link करेंगे वो अपनी तरफ से अपनी website में आपको recommend करेंगे याद रहे कि Google वोट गूगल जो links को vote के दोर पर count करता है तो जितने लोग आपको link करेंगे इसका मजब आप खुद बनाएं ताके वो local listing भी उन keywords के उपर rank करना शुरू करें जिन keywords के गहने साब चाहते हैं क्योंकि अगर again competition website में different है अगर आप local SEO में competition करेंगे तो बहुत कम लोग होंगे जो Google my business के उपर होंगे तो आपके competition कम हो जाएगा वैसे आप competition website to website बहुत ज्यादा है लेक बीट करके उपर आजें अगर आपकी website rank नहीं भी कर रही Google आपको location based पे number one पे show कर सकता है अगर आपकी location के listing अच्छी है in the meantime आप अपने दूसी SEO पे काम कर सकते हैं लेकिन आपकी traffic नहीं रुकेगी लोग क्लिक करने वाले ये bother नहीं करते हैं कि result वीडियो में आ रहा है maps में आ रहा है या website में आ रहा है as long as उनको right information मिल रही है वो पहले result पे click करेंगे जान को लग एकर ये हमाई लिए ठीक result है वो आपकी website पे आना शुरू कर देंगे आपने बस इंशुर करना है कि सारे चैनल जो है उनको यूस करें उनको उनको अपर capitalize करें और उनको optimize करके Google पर rank करें